पाँच ऐसे एनिमेज जिन्हें तुम हिंदी में देख सकते हो, वो भी टोटली फ्री में। हाँ आज की इस वीडियो के अंदर मैं तुम्हें उन्हीं एनिमेज का नाम बताऊँगा और इस वीडियो का है ना एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस लिस्ट के अंदर एक्शन से लेके कॉमेडी तक सभी एनिमेज होंगे। तुम उनमें से डिसाइड कर लेना तुम्हें कौन सा देखना है। और प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हमारे 600 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं तो यार प्लीज़ फटाफट पहुँचा दो वहाँ पे। तो चलो बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की तरफ़। सो इस लिस्ट के अंदर जो फिफ्थ नंबर पे anime आता है, उसका नाम है माई dress up darling. ये एक रोम कॉम anime है जिसके अंदर दो कैरेक्टर्स की कहानी दिखाई है। सबसे पहली मारिन कितागावा और दूसरा गोजो। मारिन को कॉस्प्ले करना बहुत पसंद है, बट उसे कॉस्प्ले कॉस्ट्यूम्स बनानी नहीं आती, तो वो एक दिन अपने स्कूल के क्लासरूम में गोजो से मिलती है। गोजो उसकी हेल्प करता है कॉस्प्ले कॉस्ट्यूम्स बनाने में। इसके अंदर उसी के ऊपर स्टोरी दिखाई गई है कॉस्प्ले के ऊपर, और इसके अंदर की जो कॉमेडी है ना वो काफी ज्यादा मजेदार है। तुमको इस anime को देख के है ना काफी ज्यादा मजा आएगा। अगर तुम्हें रोम कॉम anime देखना पसंद है तो इस वाले anime को है ना जरूर चेकआउट करना, और इसकी कॉमेडी है ना भाई काफी ज्यादा मस्त है, तो जरूर देखना इस anime को। अब जो फोर्थ नंबर पे आ जाता है उसका नाम है रैंकिंग ऑफ किंग्स। ये एक एक्शन एडवेंचर anime है। इसके अंदर की जो कहानी है वो अपने मेन कैरेक्टर बोजी के ऊपर सेट है, जो अपनी रियल लाइफ के अंदर डेथ होके अपनी इसेकाई लाइफ के अंदर ट्रांसफर हो जाता है, और उसकी लाइफ के अंदर है ना स्टार्टिंग के दिनों में तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम आती है, लेकिन धीरे धीरे वो किस तरीके से अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है वो चीज इसके अंदर दिखाई है। और ये है ना काफी ज्यादा एक अच्छा शोनेन एक्शन एडवेंचर anime. अगर तुम्हें शोनेन एक्शन एडवेंचर anime देखना पसंद है ना तो इस वाले anime को तो जरूर चेकआउट करना, और मैं तो हाईली रिकमेंड करूँगा ये वाला anime जरूर देखना। स्टार्टिंग में तुम्हें थोड़ा सा वियर्ड लगेगा इसका एनिमेशन, बट जैसे जैसे anime आगे बढ़ेगा ना तुम्हें इस anime को देखने में जरूर मजा आएगा, तो इस anime को जरूर चेकआउट कर लेना। अब जो थर्ड anime है उसका नाम है Re-life. ये एक साइंस एक्सपेरिमेंट रोम कॉम वाला anime है। इस anime की कुछ बेसिक सी स्टोरी ऐसी है कि एक लड़का है जिसको अपनी लाइफ के अंदर जॉब की काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है, बट एक साइंस कंपनी उसको एक साइंस एक्सपेरिमेंट के पैसे देती है कि वो एक कैप्सूल खाए और वो अपनी है ना पुरानी लाइफ के अंदर वापस चला जाए, जिसके अंदर उसकी एज तो उतनी ही रहेगी बट उसका जो बॉडी टाइप है ना वो पांच साल पीछे चला जाएगा, मतलब वो पांच साल है ना जवान हो जाएगा। और उसके अंदर वो किस तरीके से अपनी लाइफ जीता है वो स्टोरी दिखाई है इसके अंदर। और इसके अंदर की कॉमेडी है ना काफी ज्यादा अच्छी है, बट ये है ना एक रोम कॉम anime है तो ये अपने है ना रोमांस वाले फैक्टर के ऊपर ज्यादा फोकस करता है ना कि कॉमेडी के ऊपर। तो इसके अंदर है ना थोड़ा तुम्हें ड्रामा भी देखने को मिलेगा। अगर तुम्हें ड्रामा और रोम कॉम और कॉमेडी anime देखना पसंद है ना तो ये वाला anime तुम्हारे लिए बेस्ट रहेगा, तो इसको जरूर चेकआउट कर लेना। अब जो सेकंड नंबर पे anime आता है उसका नाम है darling in the fuckers, I mean sorry darling in the Franxx. ये anime एक एक्शन रोमांटिक anime है और ये वाला anime है ना एक टाइम पे काफी ज्यादा फेमस हुआ करता था इसकी मेन कैरेक्टर की वजह से। इसको तुमने कहीं ना कहीं पे इंटरनेट के ऊपर देखा ही होगा, रील्स के ऊपर या फिर पुराने टाइम में टिकटॉक के ऊपर या फिर यूट्यूब वीडियोस के अंदर। इस anime की स्टोरी कुछ इस तरीके की है। इनके वर्ल्ड के अंदर है ना फिनिक्सर करके एक रोबोट होते हैं जिनको दो पायलट कंट्रोल करते हैं, एक मेल और एक फीमेल। और है ना मेल और फीमेल का है ना आपस में बॉन्ड बैठना काफी ज्यादा जरूरी है कि फिनिक्सर को चलाने के लिए। तो अपना मेन कैरेक्टर है ना वो फिनिक्सर चला नहीं पाता क्योंकि उसका बॉन्ड है ना किसी भी फीमेल के साथ बैठ नहीं पाता। बट उसका बॉन्ड अपनी मेन कैरेक्टर के साथ एकदम परफेक्ट बैठता है, जिसका नाम है ज़ीरो टू और इनके बारे में ही ये कहानी दिखाई है। इसके अंदर का एक्शन तुम्हें देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा बट इसके अंदर का जो ड्रामा और रोमांस वाला एंगल है ना, उसको देख के तुम थोड़ा सा इमोशनल भी हो सकते हो। अगर तुम्हें ऐसा anime देखना है ना, जिसके अंदर एक्शन ड्रामा रोमांस और इमोशनल वाला टच हो तो ये वाला anime ना तुम्हारे लिए परफेक्ट रहेगा। तो इस anime को भी है ना ज़रूर चेकआउट कर लेना। अब जो नंबर वन पे आ जाता है, उसका नाम है fire force ये एक pure shonen action comedy anime है। इस anime की स्टोरी कुछ इस तरीके की है ना, इनके वर्ल्ड के अंदर है ना, अचानक से एक दिन लोग जलने लग जाते हैं, जो जल के फायर डीमंस के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। उनको है ना फ़र्स्ट जनरेशन बुलाया जाता है और इन डीमंस को रोकने के लिए एक स्पेशल fire force बनाई गई होती है, जिनके अंदर सेकंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन के फायर सोल्जर्स होते हैं, जो कि फायर को कंट्रोल कर सकते हैं या फिर प्रोड्यूस कर सकते हैं अपनी बॉडी के अंदर से। और अपने इस anime का जो मेन कैरेक्टर है ना, शिनरा, वो एक थर्ड जनरेशन फायर सोल्जर होता है और वो इन डीमंस को खत्म करके है ना, अपने शहर के अंदर खुद को एक हीरो जैसा दिखाना चाहता है। क्यों? वो उसकी बैक स्टोरी की वजह से, उसकी बैक स्टोरी के अंदर कुछ ऐसा हुआ है जिसके वजह से उसके चाइल्डहुड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ा है। तो इसी वजह से है ना, वो एक हीरो की तरह दिखना चाहता है अपने शहर के अंदर। तो इस वाले anime को तो ज़रूर देखना और इस anime के जो एक्शन सीक्वेंसेज है ना, वो देख के तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा और उसके जो साउंड इफ़ेक्ट है, ओ, उसके वजह से तो ये anime है ना और भी ज़्यादा बैड एस बन जाता है। तो अगर एक अच्छा एक्शन anime देखना है ना तो इस वाले anime को ज़रूर चेकआउट कर लेना, मिस बिल्कुल भी मत करना। तो हाँ यही थे वो पाँच ऐसे एनिमेज जिन्हें तुम हिंदी में देख सकते हो, वो भी टोटली फ्री में। अब तुम इन्हें देख कहाँ पाओगे? तुम इन्हें ऑफिशियली फ्री में देख पाओगे क्रंची रोल के ऊपर। हाँ क्रंची रोल के ऊपर ये anime अवेलेबल है, वो भी टोटली फ्री में बट तुम्हें है ना दो एड्स देखनी पड़ेंगी स्टार्टिंग में। दो एड्स के बाद है ना तुम ये anime को है ना फ्री में देख सकते हो। और इन सभी एनिमेज की डिटेल है ना तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे तुम्हें सब पता चल जाएगा किसके अंदर कितने एपिसोड है और किसके अंदर कितने सीज़न है और कौन सा कंप्लीट है या नहीं। तो हाँ बस यार आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर तुम लोगों ने यहाँ तक ये वीडियो देखा ना तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। 600 होने वाले हैं, फटाफट करवा दो। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं मिलूँगा तुम लोगों से एक और नई किसी वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.